ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक महाशक्तिशाली और अद्भुत भगवान श्री विष्णु के सर्व कार्य सिद्धि यंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ। इस यंत्र की खासियत यह है कि इसे किसी भी महत्वपूर्ण कार्य या काम के लिए जाते वक्त यह यंत्र अपने जेब में रखने से उस कार्य में भगवान श्री विष्णु की कृपा से उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो जाती है। इस यंत्र को आप किसी भी रोज बना सकते हो और किसी भी खास मुहूर्त के इंतज़ार करने की आवश्यकता नहीं है। इस यंत्र को तांबे के पत्रे पे या सफ़ेद रंग के कागज़ पर लाल रंग के स्याही से बनाकर उसे लैमिनेट कर सकते हो। मित्रों, अब मैं आपको यंत्र बनाने की विधि के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से देखिए। मित्रों, यह यंत्र बनाने के लिए मैंने एक सफ़ेद कागज़ लिया है और लाल रंग का स्याही का पेन लिया है और इस सफ़ेद कागज़ के ऊपर एक सर्कल निकाला है और सर्कल में मैंने पांच भाग किए हैं। पहले भाग में बुध एक यह लिखा है, दूसरे भाग में रवि दो यह लिखा है, तीसरे भाग में शनि तीन, चौथे भाग में चंद्र आठ और पांचवें भाग में गुरु चार यह लिखा है। मित्रों, यह यंत्र बनाने के बाद आपको इस यंत्र में जहाँ पर बुध एक यह लिखा है उस अक्षर पर आपको अपनी दाहिनी हाथ की मध्यमा उंगली यानी कि मिडिल फिंगर रखकर ॐ विष्णवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। इसके बाद रवि और दो अंक लिखा है उसके ऊपर मध्यमा उंगली रखकर फिर से ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। इसके बाद शनि तीन, चंद्र आठ और गुरु चार, इसके ऊपर मध्यमा उंगली रखकर 108 बार वापस आपको ॐ विष्णवे नमः इस मंत्र का जाप करना है। मित्रों, मंत्र जाप की गिनती के लिए आप अपनी बाएं हाथ का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके लिए आप एक रुद्राक्ष माला भी इस्तेमाल कर सकते हो। कई लोगों का मानना है कि बाएं हाथ का इस्तेमाल मंत्र जाप के लिए नहीं करना चाहिए, लेकिन हम इससे सहमत नहीं है। यह प्रक्रिया करने से यंत्र सिद्ध हो जाता है और उसमें मंत्र की शक्ति आ जाती है। यंत्र बनाने के बाद, जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया है कि किसी भी महत्वपूर्ण काम के लिए जाते वक्त यह यंत्र जेब में रखने से आपको कार्य सिद्धि प्राप्त हो जाती है। जब कार्य के लिए नहीं जाना हो तब उसे अपने पूजा घर में, तिजोरी में या गले में रख सकते हो। मित्रों, यह एक श्री भगवान विष्णु का सात्विक यंत्र है। इसके लिए इस यंत्र का गलत और तामस गुणी कार्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए इस्तेमाल मत करना। मित्रों, अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।